Hello my dear students, good morning. आज हम एक्सरसाइज 7.4 पढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 10 से पढ़ेंगे। बट हम उन क्वेश्चनों का आज डिस्कशन करेंगे जिसके ऊपर वन हो और उसके नीचे द्विघात समीकरण हो। आज हम उन क्वेश्चनों का डिस्कशन करेंगे जिसके ऊपर वन हो और उसके नीचे द्विघात समीकरण हो। आप एक क्वेश्चन को आप सीख लीजिए, फिर उसके बाद 7.4 में चुन चुन के बनाइएगा जिसके ऊपर वन हो उसके नीचे द्विघात समीकरण हो। जब भी द्विघात समीकरण नीचे आएगा बाबू तो उसको कन्वर्ट करना है ए प्लस बी के होल स्क्वायर में। अगर स्क्वायर के बाद प्लस आता है तो वो कन्वर्ट होगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर में, अगर स्क्वायर के बाद माइनस आता है तो वो कन्वर्ट होगा ए माइनस बी का होल स्क्वायर में। फिर से अगर ऊपर वन हो, अगर ऊपर वन हो नीचे स्क्वायर हो, अगर ऊपर वन हो नीचे द्विघात समीकरण हो, तो पहला रूल कि अगर स्क्वायर के बाद प्लस आता है तो वो द्विघात समीकरण को हम ए प्लस बी के होल स्क्वायर में कन्वर्ट करेंगे, और स्क्वायर के बाद अगर माइनस आता है तो उसको हम ए माइनस बी के होल स्क्वायर के रूप में कन्वर्ट करेंगे। अब आप सोच रहे होंगे सर ऐसा करने से क्या फ़ायदा होगा, तो हम सिखाते हैं। जैसे देखो दोस्त, वन है बाबू, यहाँ पे हम वन लिख देंगे, तो यहाँ पे देखेंगे दोस्त कैसे हम बनाएंगे। ऊपर वन रहेगा ना बाबू तो वन लिख देना। अभी हम कॉन्सेप्ट सिखा रहे हैं, ठीक है। ये स्क्वायर है, देखो x square plus two x, ये जो है ना इसको से हम प्लस टू जो है ना इसको हम बोलते हैं मुतकबा, इसको प्लस टू को हम बोलते हैं मुतकबा, ठीक है। कैसे हल करना देखो, स्क्वायर याद करो हम बताए थे, याद करो हम बताए थे इस तरह का सवाल को हम कैसे हल करते हैं। एक्स स्क्वायर हो, देखो ये टू एक्स को तीन टुकड़ा करेंगे, two into one into x. यहाँ पे देखना है बाबू ये टू एक्स क्या है, सम है। अगर सम रहेगा तो उसमें दो अवेलेबल होगा, बट अगर थ्री एक्स रहता तो उसमें हम दो लाने के लिए दो से गुना दो से भागा करते। जैसे कि एक्स स्क्वायर है प्लस, इसको तीन टुकड़ा करेंगे, two into one into x, two x को हम two into one into x लिख सकते हैं ना। अब देखो फार्मूला हम तुम्हें दिखाते हैं दोस्त, फार्मूला में क्या होता है देखो, पहले ए स्क्वायर होता है, फिर प्लस होता है, फिर तीन टुकड़ा, तीन टुकड़ा के बाद बी स्क्वायर होता है, है ना, ए स्क्वायर फिर टू ए बी फिर बी स्क्वायर होता है। तो ए के जगह स्क्वायर, देखो स्क्वायर के नीचे वाला ए होता है, तो ये ए है, ये ए है, ए बी रहे, है ना। तो यहाँ से देखते हैं दोस्त, देखो एक्स स्क्वायर को लिख दिए एक्स स्क्वायर प्लस तीन टुकड़ा टू इंटू है, तो देखो ये ए है, A square plus two A B. अब यहाँ सबसे बड़ी प्रॉब्लम है बाबू, हम आपसे पूछेंगे बताओ ए ए क्या है, तो आप कहोगे सर ए बराबर एक्स है, बी बराबर वन है। हम कहेंगे क्यों, क्योंकि जब शुरू वाला ए स्क्वायर है तो ए का मतलब एक्स, तो ये जो एक्स है ये ए कहलाएगा, ये टू कहलाएगा, तो ये बिचला क्या कहलाएगा, बी, ठीक है। तो अब मेरा अगला ट्रिक समझिएगा, एक्स स्क्वायर बी तीन टुकड़ा, उसके बाद मुझे चाहिए बी स्क्वायर, बी स्क्वायर है क्या? A square plus two A B, फिर चाहिए मुझे बी स्क्वायर, बी स्क्वायर का मतलब एक का स्क्वायर है क्या? नहीं है ना। तो आप क्या कीजिए ना, इसका स्क्वायर अपने मन से जोड़ दीजिए, फिर इसका स्क्वायर अपने मन से घटा दीजिए। फिर से सिखाते हैं, देखो बाबू, एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर, बीच वाला का तीन टुकड़ा two into one into x plus बीच वाला का स्क्वायर जोड़ेंगे, बीच वाला का स्क्वायर घटाएंगे, ये जो मुतकवा है टू, ये मुतकवा लगाएंगे। अब देखो ये x square plus two x plus two को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, कोई शक नहीं। फिर से x square plus two x square arrange के एक्स स्क्वायर प्लस तीन टुकड़ा, बीच वाला का स्क्वायर जोड़ेंगे, बीच वाला का स्क्वायर घटाएंगे, मुतकबा जो है बाबू मुतकबा लगाएंगे और बगल में है डी एक्स, बगल में डी एक्स देंगे, ठीक है। अब देखना कहानी में ट्विस्ट आएगा। integration वन है, देखो यहां से लेकर यहां तक को हम बोलते हैं ए प्लस बी का होल स्क्वायर। आप नहीं समझे हैं तो फिर से मैं समझाता हूं दोस्त, वन मिनट। देखो A square plus two A B plus B square, यहाँ से लेकर यहाँ तक को बोलते हैं ए प्लस बी के whole square. A plus B का होल स्क्वायर कब जाएगा? जब प्लस टू ए बी हो तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर जाएगा, माइनस टू ए बी हो तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर जाएगा। तो फिर से सीखेंगे दोस्त, A square plus two A B plus B square, यहाँ से लेकर यहाँ तक को हम क्या लिखेंगे? ए प्लस बी का होल स्क्वायर। फिर से यहाँ से लेकर यहाँ तक को क्या लिखेंगे बाबू? ए प्लस बी का होल स्क्वायर। ये प्लस में क्यों गया? क्योंकि प्लस टू ए बी है। अब देखो इधर देखना, एक लॉजिक समझाते रफ में। देखो माइनस वन का स्क्वायर, इसका मतलब होता है बाबू प्लस वन। बट अगर हम कहेंगे माइनस वन, दोनों में फर्क है। देखो इसका, देखो बाबू माइनस वन का होल स्क्वायर का मतलब प्लस वन, ये माइनस स्क्वायर जो है माइनस पे भी है वन पे भी है। बट अगर माइनस वन का होल स्क्वायर, इसका मतलब है माइनस वन। कैसे? क्योंकि माइनस तो लिख दिए, वन का स्क्वायर वन ही होगा। ये स्क्वायर का हक माइनस पे नहीं है, बट ये स्क्वायर का हक वन पे भी है माइनस पे भी है, ठीक है। तो यहाँ से समझना बाबू, ये रफ में हम आपको समझा रहे हैं। देखो ए प्लस यहाँ से लेकर यहाँ तक को हम लिख दिए ए प्लस बी का होल स्क्वायर। इधर क्या है देखो माइनस लिखेंगे, एक का स्क्वायर कितना होगा एक प्लस, फिर क्या है टू। आप बताओ ये घटेगा कि जुटेगा? तो आप कहोगे सर घटेगा। तो दो में से माइनस एक जाएगा एक। अब बताओ एक प्लस में आया कि माइनस में? तो आप कहोगे सर एक आया प्लस में। तो यहाँ पे आप लिख दीजिएगा बाबू एक आया, एक आया, किस में आया? प्लस में आया, प्लस देना है, माइनस में आएगा माइनस देना। एक को हम एक का स्क्वायर भी लिख सकते हैं, है ना, बगल में डी एक्स। अब देखना है कि नौ रतन फार्मूला में ये किस पे बनेगा, ये कौन सा फार्मूला है। तो देखो ये फार्मूला है बाबू ये वाला, देखना ये फार्मूला है वन बट्टा x square plus A square हो। ए का मतलब कोई वास्तविक संख्या रहेगा, मतलब कोई आपका वास्तविक संख्या मतलब कोई भी संख्या रहेगा, ठीक है। ये ए स्क्वायर है ना, इस फार्मूला का फार्मूला क्या होता है वन बटा ए टेन इनवर्स एक्स बटा ए प्लस सी। चलो देखते हैं, ए के जगह पे वन है और एक्स के जगह पे एक्स प्लस वन है, इसका फार्मूला क्या होता है बाबू वन बटा ए, ए के जगह पे one tan inverse फिर क्या होता है बाबू, एक्स, एक्स के जगह पे एक्स प्लस वन बट्टा वन बटा ए टेन इनवर्स एक्स बट्टा ए, ए के जगह पे वन प्लस सी, इस सवाल का उत्तर है। ठीक है, अगर आपको नहीं समझ में आया तो कोई बात नहीं है, हम नेक्स्ट क्वेश्चन सिखाते हैं इस तरह का। ठीक है, अगर नहीं समझ में आया तो कोई बात नहीं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। जब ऊपर एक हो नीचे द्विघात समीकरण हो तो बनाने का क्या कॉन्सेप्ट है। सबसे पहले आप वन लिखिए, वन लिखिए। आपको पता है द्विघात समीकरण कभी भी माइनस में नहीं होता है, सॉरी द्विघात समीकरण में एक्स स्क्वायर कभी भी नेगेटिव नहीं होता है, नहीं होता है ना। तो सबसे पहले अगर माइनस एक्स स्क्वायर आता है ना बाबू, तो उसमें से माइनस कॉमन ले लीजिए। क्यों? क्योंकि एक्स स्क्वायर कभी भी नेगेटिव द्विघात समीकरण में नहीं होता है। माइनस कॉमन लेंगे ना बाबू, तो ये माइनस वाला हो जाएगा प्लस, माइनस वाला हो जाएगा ये प्लस, और ये प्लस वाला हो जाएगा माइनस। इसको पैक कर दीजिए, इंटीग्रेशन ये रूट को बढ़ा दीजिए, डीएक्स को यहाँ लिख दीजिए। फिर से पहला स्टेप, ये जो माइनस है बाबू, माइनस कॉमन लेंगे, माइनस वाला प्लस, माइनस वाला प्लस, प्लस वाला माइनस। ऐसा क्यों? क्योंकि द्विघात समीकरण में एक्स स्क्वायर कभी भी नेगेटिव नहीं होता। अगला पॉइंट हम लोग समझेंगे दोस्त, सेटिंग करेंगे। सेटिंग का मतलब आप समझ ही रहे हैं। देखो माइनस है, मंझली ब्रैकेट है, दे दिए। अब देखना यहीं पे सेटिंग करेंगे एक्स स्क्वायर। अब बताओ प्लस है, सम है कि विषम? तो आप कहोगे सर छः है, छः तो सम है, जैसे आठ सम है, बारह सम है, सम में दो प्रेजेंट होता है, जैसे सिक्स एक्स है तो इसको तीन टुकड़ा करेंगे, two into three into x, हमेशा टू को आगे रखेंगे। देखो भाई एक्स स्क्वायर सिक्स एक्स को तीन टुकड़ा, two into three into x लिख सकते हैं ना। देखो तीन दूनी के छः गुना एक्स, सिक्स एक्स को हम ऐसे भी लिख सकते हैं। अब देखो सोचो जरा, A square plus two A B, हम कहेंगे ए की जगह पे क्या है, तो आप कहोगे सर ए के जगह पे एक्स है। हम कहेंगे बी के जगह पे क्या, आप कहोगे थ्री है, क्योंकि शुरू वाला ए स्क्वायर तो ये भी ए है, ये टू है, तो ये बिचला भी होगा। हम ऐसे भी ट्रिक आपको क्या दिए, ट्रिक दिए, एक्स स्क्वायर प्लस बीच वाला का तीन टुकड़ा, फिर क्या करेंगे बिचला का स्क्वायर जोड़ेंगे, क्योंकि मुझे A square plus two A B plus B square चाहिए, प्लस बी स्क्वायर है क्या, नहीं, तो ये प्लस बी स्क्वायर जोड़ेंगे, प्लस बी स्क्वायर घटाएंगे। क्यों? क्योंकि अगर कोई भी चीज़ अपने मन से जोड़ा जाता है तो उतना घटाया जाता है। फिर से सीखेंगे, A square plus two A B बिचला का स्क्वायर जोड़ेंगे, बिचला का स्क्वायर घटाएंगे, मुतकबा लगाएंगे, तो मुतकबा कितना है बाबू, माइनस सेवन, यहाँ पे मुतकबा माइनस सेवन लगा दीजिए, और जो डी एक्स है उसका टेंशन मत लीजिए, उसका टेंशन यहाँ पे दे दीजिए या ऊपर लिख दीजिए। अब इसको ऑपरेशन करके लिखना है। देखो बाबू integration है, वन है, फिर से हम तुमको एक बार और ज़रूर सिखाएंगे क्योंकि मुझे अभी भी लग रहा है आप नहीं समझे। देखो एक्स स्क्वायर, इसको तीन टुकड़ा करेंगे, ठीक है, बिचला का स्क्वायर जोड़ना है, बिचला का स्क्वायर घटाना है, मुतकबा को लगाना है। अब बताना बाबू यहाँ से लेकर यहाँ तक को क्या बोलेंगे, ए प्लस बी का होल स्क्वायर।
जो पूछ रहे हैं जवाब चाहिए, होगा कि नहीं? आप कहोगे यस सर। यहाँ से लेकर यहाँ तक को बोलेंगे ए प्लस बी का होल स्क्वायर। ये प्लस में क्यों गया? क्योंकि यहाँ पे प्लस टू ए बी है, ठीक है। और इधर वाला को रफ में थोड़ा सा ऑपरेशन करना है, ठीक है। यहाँ से लेकर यहाँ तक खत्म हो गया बाबू। इधर वाला का ऑपरेशन का मतलब समझिएगा, देखिए माइनस है ना, देखिए रफ में कर रहे हैं, ये माइनस रहेगा, तीन का स्क्वायर नौ होता है और माइनस भी रहेगा सात। देखिए फिर से माइनस तो रहेगा, तीन का स्क्वायर नौ होता है, ठीक है, क्योंकि माइनस स्क्वायर का सिर्फ तीन पे हक है, माइनस पे नहीं, तो माइनस नौ, माइनस नौ माइनस सात, माइनस सोलह आएगा, यानी ओवरऑल माइनस सोलह आया कि प्लस सोलह? तो आप कहोगे सर माइनस सोलह आया, तो माइनस आया ना बब्बू, तो माइनस लिखिए और सोलह को लिखिएगा चार का स्क्वायर, बोलिए यस या नो लिखिएगा। डी एक्स है, डी एक्स को यहाँ दे दीजिए। और फिर से हम एक बार आपसे एक बात पूछते हैं, एक बूझ बुझाते हैं, आप तो बुझिए जाइएगा, बताइए अगर ये माइनस बाहर है और ये माइनस अंदर जाएगा तो माइनस वाला प्लस हो जाएगा और प्लस वाला माइनस हो जाएगा। इस बात को आप सीखे कि नहीं फिर से बताइए। अगर आप नहीं सीखे तो देखो माइनस जब अंदर जाएगा माइनस माइनस वाला ये प्लस हो जाएगा और ये देखो कॉस्ट के आगे तो प्लस होता है, प्लस वाला क्या हो जाएगा माइनस। जैसे कैसे समझाए बाबू, देखो ये देखो अगर माइनस अंदर जाएगा तो वरुण धवन प्लस में आ जाएगा और आलिया माइनस में आ जाएगा, ठीक है, ये रूल है, ठीक है। तो यहाँ से सीख गए। अब इसको खोजिए ये कौन सा फार्मूला, तो इस फार्मूला का नाम है साइन इनवर्स। अगर आपको नहीं पता तो सब उपाय है। देखिए अगर कांस्टेंट आगे हो वेरिएबल पीछे हो तो फार्मूला होता है बाबू साइन इनवर्स एक्स बटा ए। तो यहाँ से देखना ए के जगह पे है फोर, एक्स के जगह पे है एक्स प्लस थ्री, तो इसका फार्मूला होगा साइन इनवर्स एक्स बट्टा ए, ए के जगह पे फोर प्लस सी। अगर आपको नहीं समझ में आया तो कोई बात नहीं, फिर एक क्वेश्चन समझाते हैं, लेकिन उन क्वेश्चन जहां उसके ऊपर एक हो उसके नीचे द्विघात समीकरण हो, इस तरह से ही बनाएंगे, ठीक है। नहीं आप 7.4 में बाबू आप चुन चुन के पढ़ाइएगा, हर टीचर का पढ़ाने का अपना अपना स्टाइल होता है, ये मेरा पढ़ाने का स्टाइल है, ठीक है। तो आप टेंशन नहीं लीजिए। देखिए जैसे कि इस क्वेश्चन को मुझे बनाना है तो कॉमन सेंस लगाइए, या तो आप नाइन को कॉमन ले सकते हैं या आप खुद सोचिए इसमें सेटिंग करके देखिए। ये नाइन एक्स स्क्वायर को हम लिख सकते हैं बाबू थ्री एक्स का होल स्क्वायर। देखो बाबू क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, इसके पहले बारह बताए थे क्योंकि बारह आपको ज़्यादा समझ में आएगा। अब देखो ग्यारह नंबर हम बता रहे हैं, नाइन एक्स स्क्वायर को हम लिख सकते हैं थ्री एक्स का स्क्वायर, कहो कैसे, देखो तीन का स्क्वायर नाइन, एक्स का स्क्वायर एक्स स्क्वायर लिख सकते हैं ना बाबू, प्लस। अब यहाँ पे तोड़ना है, सम है तो लिखना है टू इंटू ए, तो ए के जगह पे तो थ्री एक्स आ गया, थ्री एक्स आ गया, तो यहाँ से हम लिख सकते हैं टू, तो यहाँ पे वन कर देते हैं और यहाँ पे थ्री एक्स कर देते हैं। देखो मामला बना कि नहीं, देखो बाबू ए स्क्वायर, देखो सिक्स एक्स को हम ऐसे लिख सकते हैं कि नहीं, आप कहोगे यस सर। देखो टू टू ए बी, ए के जगह पे कितना है थ्री एक्स, तो ए के जगह पे जब थ्री एक्स है तो ये थ्री एक्स ए हो गया और ये टू हो गया, तो ये बिचला क्या हो गया बी। अब क्या करना है, अगला डायलॉग, बिचला का स्क्वायर जोड़ेंगे, बिचला का स्क्वायर घटाएंगे, क्यों, ताकि मुझे ए प्लस बी का मैं होल स्क्वायर बना सकूं। और मुतकबा लगाएंगे, मुतकबा कितना है प्लस फाइव, तो यहाँ पे प्लस फाइव लगा देंगे। और अगर कोई पूछेगा ये क्या है तो आप कहिएगा this matter this matter matter is same same, दोनों बतवा इज, दोनों बतवा सेम है, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। अब इतना लिखने के बाद बाबू आपको एक चीज़ पूछना चाहते हैं, देखो यहाँ से लेकर यहाँ तक को क्या बोलेंगे, तो कहोगे A A square two A B plus B square, मतलब इसको बोलेंगे ए प्लस बी का होल स्क्वायर। तो ए के जगह पे है three x plus B, B के जगह पे कितना है वन है, तो ये हो गया ख़त्म, प्लस रहेगा तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर। अब इसको ऑपरेशन करके लिखना है, ठीक है, यहाँ से लेकर यहाँ तक खत्म हो गया और इसको ऑपरेशन करके लिखना है, ठीक है, मतलब रफ करना, माइनस एक का स्क्वायर एक प्लस फाइव, डेट मीन्स कितना आएगा बाबू प्लस फोर आएगा। अब प्लस फोर आ रहा है कि माइनस फोर, तो आप कहोगे प्लस फोर, तो यहाँ पे लिखना है प्लस। अब फोर को लिख सकते हैं दो का स्क्वायर, बगल में क्या डी एक्स। अब खोजिए ये कौन सा फार्मूला है, तो इसका नाम है वन, इसका फार्मूला होता है बाबू वन बट्टा ए, ए के जगह पे कितना टू, फिर होता है formula tan inverse x, x के जगह पे कितना थ्री एक्स प्लस वन बट्टा ए, ए के जगह पे कितना टू, अब प्लस सी। ये सवाल का उत्तर है, लेकिन अभी भी ये उत्तर अधूरा है। क्यों? integration में x के गुणांक को भागा में लिखा जाता है और x का गुणांक कितना है तीन, गुणांक का मतलब x में कितना से गुना है, तो x में कितना से गुना तीन, तो तीन को भागा में लिखा जाएगा और ऐसे लिखते हैं तो अच्छा लगेगा, तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं वन बट्टा तीन दूनी के छः tan inverse three x plus one y two plus c. अब ये सवाल कंप्लीट हो गया, ठीक है। आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट में लिखना, और कितना अच्छा से हम समझा रहे हैं ये सब भी मुझे बताया करो ताकि मैं अच्छा अच्छा वीडियो मैं बना सकूं, ठीक है। नेक्स्ट एक छोटा सा क्वेश्चन लेते हैं बाबू, आठ नंबर, ठीक है, आठ नंबर हमने छोड़ दिया था, एक छोटा सा क्वेश्चन लेते हैं। देखो इसमें एक नहीं है, द्विघात समीकरण नहीं है, तो वो कॉन्सेप्ट लागू नहीं होगा, इसमें सेटिंग होगा। देखो एक्स स्क्वायर है बाबू, ये रूट है, रूट दे दीजिएगा, ये एक्स क्यू को आप लिख सकते हैं एक्स के पावर सिक्स को एक्स क्यू का होल स्क्वायर, और इसको आप लिख सकते हैं एक्स के पावर सिक्स को ए क्यू का होल, होल स्क्वायर। देखो ऐसे आप लिख सकते हैं कि नहीं, आप कहोगे यस सर लिख सकते हैं। अब बताओ y बराबर मान लेते हैं, हम y बराबर मान लेते हैं बाबू एक्स क्यू, तो y का डिफ्रेंशिएशन क्या होगा, तो आप कहोगे सर y का differentiation d by d x, x cube का पावर आगे पावर में घट के, है ना। हम कहेंगे बताओ डी वाई का मान, तो आप कहोगे सर डी वाई का मान होगा थ्री एक्स स्क्वायर इंटू क्या हो जाएगा डी एक्स होगा। ये तीन को नीचे भी हम कर सकते हैं, ठीक है। और ये जो क्वेश्चन दिया था ना बब्बू, इस क्वेश्चन का जो दूसरा स्टेप है इसको हम मान लेते हैं समीकरण वन, ठीक है। तो यहाँ एक्स क्यू को हम वाई माने तो वाई स्क्वायर हो जाएगा, हो जाएगा ना, और ये ए क्यू का होल स्क्वायर हो जाएगा, और एक्स स्क्वायर डी एक्स का मान क्या आ जाएगा बाबू, एक्स स्क्वायर डी एक्स का डी वाई बटा थ्री। तो ये सब तो आना चाहिए, ऐसे भी आप पुराना हो गया, ठीक है। इस चिन्ह का मतलब समझते हैं समीकरण एक से, ठीक है। रूट है, रूट दे दिए, एक्स क्यू को हमने वाई माना तो वाई का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, और ये बगल में है ए क्यू का होल स्क्वायर हो जाएगा, इस पे भी स्क्वायर, इस पे भी स्क्वायर, और यहाँ पे वन लिखना है, और यहाँ से एक्स स्क्वायर डी एक्स का मान, एक्स स्क्वायर डी एक्स का मान तीन कटा रहा, तीन आ जाएगा नीचे, तो यहाँ से हो जाएगा डी वाई बटा थ्री। अब बाबू यहाँ से देखना एक बटा तीन कांस्टेंट, कांस्टेंट कहाँ बाहर, एक बटा तीन कांस्टेंट कहाँ बाहर, बड़ी ब्रैकेट। इसका फॉर्मूला क्या होता है, लॉग लॉग एक्स, एक्स के जगह पे वाई है प्लस क्वेश्चन, तो क्वेश्चन मेरा क्या है, यही ना है, y square plus a cube का होल स्क्वायर है ना, प्लस सी। सवाल का उत्तर है, एक लाइन ये और बढ़ेगा, एक बटा थ्री लॉग वाई, वाई किसको माने हैं, ए क्यू को, प्लस वाई का मान ए क्यू का होल स्क्वायर क्या हो जाएगा, रूट अंडर क्या कर दिए, सॉरी गलत कर दिए, ये रूट है, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन देखो वाई स्क्वायर एक, इसका मतलब क्वेश्चन होता है, मेरा क्वेश्चन क्या था, ये था, और ये किससे बना था, ये, तो ये डायरेक्ट लिख सकते हैं। या आप यहाँ पे सोचो वाई का मान एक्स क्यू का होल स्क्वायर कितना हो जाएगा, एक्स के पावर सिक्स प्लस इसको भी गुना कर दो, कितना, देखो क्वेश्चन आ गया, बड़ी ब्रैकेट प्लस सी, ठीक है, खत्म हो गया। आपको कैसा लगा वीडियो प्लीज़ आप कमेंट करना, क्योंकि बहुत मेहनत से मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। चलिए वीडियो देखने के लिए थैंक्स ऑल ऑफ यू.